हलो डियर स्टुडेंट्स, वेलकम बैग, आज का लेक्चर जेवी टी, अंडर ग्रेजवेट, एमें इंग्लिस और जो स्टुडेंट्स की स्टडी कर रहे हैं उनके लिए तो है ही, साथ ही साथ उन सभी के लिए हैं जो इंग्लिस को ठीक डंग से सीखना और बोलना चाते हैं पिछले दो वीडियो में हमने स्टुडी किया ओर्गन्स ओफ स्पीच एंड फोनेटिक सिंबल्स के बारे लिए, आज हम स्टुडी करने जा रहे हैं उससे एक स्टेप और आगे, कम्प्लीट फोनेमिक डिस्क्रिप्शन ओफ इंग्लिस कंसोनेंट्स, देर और 24 इंग्लिस कंसोनेंट्स, 24 कंसोनेंट्स हैं, उनकी कम्प्लीट स्टेडी यानि उनका प्लेस ओफ आर्टिकुलेशन और मैनर ओफ आर्टिकुलेशन के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, प्लेस ओफ आर्टिकुलेशन का मतलब है कि कौन से इस्तान से वो बोले जाते हैं और मैनर ओफ वह place of articulations, वह downwards है manner of articulations. VL stands for voiceless sounds and VD stands for voiced sound. So first of all, P sound. P. P. P is a bilabial, voiceless, plosive sounds. Exam में कही बार पुश सकते हैं, What is the three term label description of the sound P? तो त्री टर्म नेबर डिस्रिप्शन एज पर इस वोइसलेस, बाइनेबियर और प्लॉसिव सांड अब इसको वाइसलेस क्यों कहते हैं विकोज जो हमारी वोकल कोड्स होती है इसमें से एर पास होती है वोकल कोड्स समवन लाइक जिसके फ्रेंट पार्ट में यह ब्लोक होती है और एंड में बी ओपन वो फुल भी सकती है जब इन में से एर पास होती है तो बगए किसी आवाज के अगर निकले तो वोइसलेस सांड और वोकल कोड्स हमारी सांड के दौरान वाइब्रेट करें तो वोइस्ट सांड होती है सो हगो ए सीच का बहसी सब्राइएं क्लोसिव सांड क्या होती है सिंपल सी सब्राइब में उत्श्रिक में कहां तो इस सब्राइब क्लोजर सब्रेंग्स सब्ट चर्वेंग क्लोजर सिर्ण हैं कि अब healthy मेकैनीजम समझेग During this sound, the air, the two lips makes a firm contact with each other and the soft palate is raised to shut off the nasal paces and the air escapes through the oral cavity. And B is also produced in the same manner but there is only one difference. P is a voiceless sound and B is a voiced sound. Next, T. T is a voiceless, alveolar and plosive sound. During the articulation of T sound, tip of the tongue makes a firm contact with the alveolar. Alveolar, jaysay kiska naam hai? Alveolar. Or T, T yarni ki tip. Jab humari tip joh hai, alveolar ilse contact kerti hai, to tab ye sound create hoti hai. Ya, hamaari joh hai, ah, joh soft palate hai, wo raised hooti hai, nasal paces ko block karnai ke liye. And D is also produced in the same way but D is a, D is voice sound. Now, hap in ki, meri saag practice kerti hai, t, t, t. दियान से देखेंगे, तो आप टित जो है हमारी alveolaris, alveolaris होता है, टित के पीछी का जो भाग है, उसे टित रिस या alveolaris होते हैं, ट आज टाइगर, थी, ड आज इन डॉग, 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 टॉग, टॉग, अलोफेनिक वेरियंट्स भी है, वेरियंट्स भी जो देखेंगे, टॉग, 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 जो एक और साउंड है, वागे है कॉग, खाय्ट्ट्स, काई नेक्स बात परते हैं कर सांद कर इज विलर प्रोसिव और विचले सांद कर दूरिंग अर्टिकुलेशन ऑफ कर सांद बैक पाउट अग्स फ्रंग कोंटेक्ट विदा सौफ पैलेट इस रेस्ट प्लोग दा नेजल कैविटी यानि की जो कब जैसे अब मेरे साथ बोले कब कब काईट काईट बैक पाउट अब पाउट अब जो विलर विलर सांद है विलर जो हमारा है पिल्गुल टंग की पीछे अब डियू गया रुटे एक फ्लैशी सार्श ट्रक से लटका राता है उसे यू ला या विलंग होते हैं और विलंग से आप विलर याद रख सकते हैं ऐसी साउंड की होती है लेकिन गज हमारी वोिस्ट सांड मेरे नेक्स्ट च और जह च च जह जह अब च सांड जो नहां ह क्थπό consistent yes干 टोरे कुछे जी जीद और है क्थढ काथ सत्क अंचोरे ने पुंच लेगर धंचोरेंड सट्वीर Neparak!!! और घूँञ जौर Ingred खौ तक शवन रह की रही बेड लेगरुेकरिजा hard collect and job is also articulate in the same manner but jay is a voice sound enter is a wish lesson so as in the word chair chair during the sound junk just just next mom mom my is a bilabial nature waste sound during the articulation of ma ma sound two lips contact with each other firmly and the air escapes through the nasal cavity there are three nasal sounds in English ma na and ang ma is a voice sound voice because vocal cords are hand loosely together and when the sound comes out vocal starts vibrating during the articulation of n sounds the air escapes from the nasal cavity because the tip of the tongue is against the angular race that is n and is angular tip of the tongue makes a contact with the angular race and the air escapes through the nasal cavity and next is um um is willard voice and nasal sound during the articulation of this sound air escapes in the same way and nasal cavity cavity and back part of the tongue is attached or makes a contact with the soft palate to gopi or consuming the oral passage that is the order of the ear or is one nasal cavity in the air also a nasal cavity say happy day just a key King King naak se awati ha sing an a key sound next free फु één हु प्हु फॉ ऋूisson, फॉ फॉ लिजए लिजाट्टल्ट जिएकिति, लिएफॉ अडिति बशु इंस बॉझी अप्छिटोब्रीच्टपू up $ developed a Ó फॉ ऑम्सी Cubdy यह किर सा सा के लुखके UP 50, when, when, upper set of teeth makes contact with the lower lips. और जब हम ऐसा करते हैं, यानि कि upper set of teeth इससे contact करता है, तो and the short palate is raised to block the nasal passes. So air जो इसमें से pass होती है, वो friction, वो friction create करती है. Next, F is voiceless, whereas वो is voiced sound. Next, था and दा, था is voiceless, dental and fricative sound. Fricative sounds होती क्या हैं, during the articulation of fricative sounds, articulators are so close to each other. Articulators के मतलब है, there are two type of articulators, active articulators and passive articulators. Lower lip and tongue is called the active articulators and roof of the mouth, upper lip and upper set of teeth are called passive articulators. जब ये दोनों एक दूसरी के बहुत contact close में आती हैं, तो air जो उनमें से pass होती है, वो बिलकुल जो audible होती है, friction के साथ आती है, narrow gap होता है, वो हमारे fricatives होती हैं. and next the tha, during the articulation of the tha sound, the soft palate is raised to block the nasal cavity and the tip of the tongue. थ, मेरे साथ आप बोल सकते हैं, थ, थ, tip of the tongue makes firm contact with the upper set of teeth, जो अमरी tip है, वो अपर set के teeth के साथ touch करती है, and the, this, this, the is also pronounced in the same manner as थ, but the is voiced sound. Next is स, से and जे are alveolar and fricative sounds. During the articulation of से sound, the tip of the tongue comes very close to the alveolar wrist, and the nasal cavity is blocked by the raised soft palate. स, as in sun, sun, जे, जू, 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 makes contact with the alveolaris, simultaneously, front of the tongue also raise towards the direction of hard palate. यानि की hard palate की direction में front पाट जाता टंग का और tip उजो हमारी टंग है, वो alveolar की direction में जाते हैं. thus this sound is created as in the word she, shade, shade, she and zh, vision, vision, pleasure, pleasure. Next, her sound. This is called glottal sound. जो हमारी जो vocal cord से होती है, उनके बीच का जो opening होता है उसे glottis होती है. जब ये gap जो बहुत ही narrow हो जाता है और इसके बीच में से जो sound create होती है, voice के साथ, वो glottal sound कहलाती है. हा, as in hen, hen, hair. Next is la sound. एक sound ओर रही हमारी. la, la is alveolar and lateral sound. There is only one lateral sound in English. la, la. Tip of the tongue is raised toward the direction of alveolar raise. And the air escapes through the side of the tongue. Tongue की साइट से air निकलती है. l is a voice sound. Next is ra. ra, ra is post-alveolar and frictionless contingent. During the articulation of ra sound, ra, ra, tip of the tongue makes a contact with the rear part of the alveolar raise. alveolar raise हमारे tip के पीछे है, तो उसके पीछे का जो बाग है, उससे contact करता है. इसके बारे में एक और important बात है. For example, in run. वावल की साउंड से पहले अगर आर आता है, तो उसकी साउंड होती है, ra, ra. लेकिन यदि जियांड की साउंड से पहले ये साउंड आए, तो इसको बोला नहीं जाता. जैसे की, heart, heart, ra की साउंड नहीं आती क्योंकि तह यहांपर जो है, जो है, अंसोनेंट है. So, and this last one is Yer, Yer sound. Yer is plaital and semi-wound sound. It's a consonant, but somewhat it works like a vowel. ये, ये, during the articulation of this sound, front part of the tongue is raised toward the direction of soft palate. ये is a voiced sound, and next is वा sound, वा is a binabial voiced and semi-vowel sound. during the articulation of वा sound, वा, वा, back part of the tongue is raised toward the direction of soft palate and the lips are rounded. makes firm contact with each other. वा, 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 वेर, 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 वेर. विडियो पसंद आया हुआ, आपने देखा, कि इस वीडियो को बनाने में कितनी महनत की है. आपके लिए भी मैं छोटा सा बगैर महनत का काम देता हूँ. अगर वीडियो पसंद आये तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू.